सो स्वागतम टू अनदर अनदर वीडियो। हाँ हाँ पता है पता है, बहुत दिन बाद वीडियो आ रहा है। थोड़ा सा बकचोदी में फंस गया था तो थोड़ा लेट हो गया, तो कोई बात नहीं, शुरू करते हैं।
Wake up to reality.
आइए देखते हैं बैठ मजा आएगा। <laughs> ये।
तो पिछले डेढ़ महीने से भाई क्रेज खत्म नहीं हो रहा। किसका? गोजो सटारू का क्रेज खत्म ही नहीं हो रहा। मतलब जब से गोजो स्ट्रीट गोजो ग्रेड वाला Manga जब से आ गया, चैप्टर आ गया गोजो का मरने वाला, तब से भाई चला ही जा रहा है, फैन पूरा पागल हो रहा है। कोई कोई भाई मोमबत्तियां जला रहा है, भाई क्या क्या कर रहा है भाई बंदा। और भाई theory पे theory, theory पे theory आते जा रहे हैं कि गोजो कमिंग बैक, गोजो आ रहा है, आ रहा है, कुछ भी हो जाए गोजो आ रहा है। लेकिन यहाँ पे जो क्रिएटर है jujutsu kaisen का, उन्होंने कोई भी हिंट्स नहीं दिया कि गोजो आ रहा है। एंड बहुत सारे यूट्यूबर ये भी बना रहे हैं कि गोजो कमिंग बैक कर रहा है, ये वगैरह वो वगैरह वो वगैरह। तो आज क्यों ना इसका खुलासा किया ही जाए, क्या गोजो आ सकता है।
आइए देखते हैं बैठ मजा आएगा। <laughs> ये।
तो शुरू करते हैं। तो पहले हम बात करते हैं कि क्या हो गया था। तो जब गोजो के साथ सकुना, मैं एकदम क्लियरली थोड़ा थोड़ा explain करता हूँ, जितना तुम लोगों को समझना चाहिए उतना explain करो, बाकी तुम लोग इंटरनेट से देख चुके होंगे। भाई लोग theory पे theory बनाता जा रहा है, कोई तो Manga ही बना लिया कोई बहनचोद ने कि भाई गोजो आ रहा है, ये theory वो theory, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि मैं तुम्हें बताता हूँ, पूरा डिटेल्स में बताता हूँ। पहले शुरू क्या हुआ था। तो भाई हमारे सकुना के साथ गोजो का फाइट हुआ और सकुना ने गोजो को आधे हिस्सों में काट दिया, अब खत्म। अब बात करते हैं क्या वो वापस आ सकता है, क्या कोई चांसेस है। तो देखो यार, अगर कोई भी कैरेक्टर, अगर कोई भी साइड कैरेक्टर, हाँ अभी तुम लोग Comment में ये मत बताना जाना कि भाई जो तो गोजो साइड कैरेक्टर नहीं, वो मेन कैरेक्टर है, साइड कैरेक्टर कैसे बोल दे, तेरी हिम्मत कैसे हुई, अनसब्सक्राइब करो, ये करो, करो। सुनो भाई, है जो साइड कैरेक्टर है तो है। अभी बात करते हैं कि अगर वो वापस आया तो भाई पूरा प्लान बिगड़ जाएगा। देखो तुम लोग एक चीज नोटिस करो, jujutsu kaisen तुम लोगों का फेवरेट कैरेक्टर गोजो है एंड तुम लोग उसी को ही मेन कैरेक्टर मान के चलते हो, जबकि वो मेन कैरेक्टर है ही नहीं। तुम जो जो jujutsu kaisen देखते हो उनको पता है कि वो मेन कैरेक्टर है ही नहीं। अब तुम लोग अगर उसको मेन कैरेक्टर मान के चल रहे हो तो अभी Anime में तुम लोग दो सीजन आ चुका है एंड यहाँ पे अभी तक तुम लोगों ने जितना देखा तो मैंने मेन कैरेक्टर पे फोकस ही नहीं है, पूरा फोकस तुम देख सकते हो कि गोजो को इतना पावरफुल बना दी कि पूरा फोकस उस पर ही है। अभी अगर यहाँ पे अगर गोजो को फिर से वापस लाया जाए एंड फिर क्या हो सकता है पता है, फिर पूरा मतलब जो प्लान है पूरा बिगड़ जाएगा। जैसे तुम लोगों को कुछ उदाहरण देता हूँ, कुछ एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे नारुतो सीरीज तुम लोगों ने देखा होगा, कैसा नहीं देखा, मेरा फेवरेट सीरीज है, नहीं देखा तो जो जल्दी देखो, गान मार दूंगा बक, जल्दी देख क्या।
नरूटो जो है वहाँ पे तुम लोगों ने जिराया का डेट तुम लोगों ने देखा होगा। जिराया कितना पावरफुल था, बहुत ज़्यादा पावरफुल था, सब लोगों का पसंद था। या फिर कोई भी तुम सासके में जब इटाची मरा था या फिर शिकेवारे के बाद जब आसुमा मरा था, तो ऐसे साइड कैरेक्टर्स मरते हैं जो कि पावरफुल होते हैं लेकिन मरते हैं। अगर मरने के बाद क्या होता है कि जो मेन कैरेक्टर है वो थोड़ा सा मैच्योर हो जाता है, उसके ऊपर पूरा फोकस आ जाता है। एंड यहाँ पे भी ऐसा ही होगा। अब तुम लोग देखो, एक चीज़ नोटिस करो कि नरूटो जिराया से पहले कैसा था। जिराया मरने से पहले एकदम हर फाइट में बिना सोच के निकल जाता था ये करे, क्योंकि उसको पता है उसके पास एक गॉड फादर है जो पीछे से प्रोटेक्ट करेगा। लेकिन उसके जाने के बाद वो पूरा सीरियस हो गया, एकदम से अपने आप में मैच्योर होगा, अपने आप को खुद उसको पता है कि मेरे को प्रोटेक्ट करने वाला कोई नहीं है, मैं सबको प्रोटेक्ट करने वाला हूँ। ये सोच उसके अंदर आ चुका था। तो ये वाला चीज़ यहाँ पे भी हो सकता है। हाँ, एक और चीज़ यहाँ पे ये भी है कि तुम लोग बोल रहे हो कि अब उधर उतना हाइप नहीं हुआ था, इधर इतना हाइप है, तो भाई जो तब इंटरनेट उतना ज़्यादा पॉपुलर भी नहीं था। अभी इंटरनेट बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, तुम लोग सब देख रहे हो और सब कुछ हो रहा है, सब कोई भी इंटरनेट जो अंबानी ने फ्री कर दिया, बाहर के सर्वर का पता नहीं, इधर का अंबानी फ्री कर रहा है, कोई भी ट्वीट कर रहा है, कोई वीडियो डाल रहा है। तो यहाँ पे इसलिए ये वाला चीज़ बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हो रहा है, पिछले डेढ़ महीने से वही चल रहा है। एंड अगर यहाँ पे गोजो को वापस लाया जाए फिर भाई फिर से पूरा फोकस गोजो पे आ जाएगा एंड यहाँ पे तुम मेन कैरेक्टर को साइड कैरेक्टर बना दोगे, तो ये तो नहीं हो सकता। एंड तुम लोगों ने नारुतो सीरीज में देखा होगा कि उसके बाद क्या होता है, साला हर चीज़ में नारुतो को क्यों जाके रहता हूँ, इतना बड़ा भाई मेरा मतलब पूरा खून में नारुतो बह रहा है, इतना हो गया, मैं हर चीज़ में उसका ही उदाहरण लेके आता हूँ। तो इसीलिए तुम लोगों को बस ये बोलना था कि नहीं, गोजो को आने का चांस बहुत कम है। इसके बाद से jujutsu kaisen का चैप्टर अभी पीक पे है, इसके बाद थोड़ा सा डाउन हो सकता है एंड उसके बाद फिर से पीक पे जाएगा क्योंकि वो मैच्योर होगा। जैसे नारुतो में जब जिराया मरा था उसके बाद थोड़ा सा डाउन था, लेकिन उसके बाद जब पेन आर्क आया एंड जब पेन के साथ नारुतो का फाइट हुआ, वो वाला पूरा नारुतो शिपुडेन का ग्रेटेस्ट फाइट बोला जाता था क्योंकि उसमें इतना ज़्यादा लेवल गूज़बम्प्स था। तो यहाँ पे भी तुम लोगों को शायद शायद मिल सकता है, क्योंकि अगर कोई मेन इतना इम्पोर्टेंट कैरेक्टर अगर कोई सीरीज से जा रहा है देन वो तो फिर से कोई बड़ा चीज़ हो नहीं होगा ही होगा। देखो विलन जिससे डरते हैं अगर वो मर जाए तो बड़ा चीज़ होगा ही होगा। तो तुम लोग को यही समझाना था। और जो जो चूतिया अलग अलग Manga बना रहे हो, theory बना रहे हो, उन लोग गाड़ मराओ, ठीक है, बकचोदी मत करो। अगर आएगा तो आएगा, नहीं आएगा तो नहीं आएगा, नहीं आने का चांस बहुत ज़्यादा है। अब मैं भी बकचोदी कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को बोलना था, मेरे को जो लगता था वो मैं बोल रहा हूँ कि नहीं आ सकता। अगर तुम लोगों के पास कोई theory है कि आ सकता है नहीं आ सकता है, कोई theory है तो Comment में ज़रूर बताना। मैं अगर अच्छी हुई तो मैं वीडियो में ऐड कर दूंगा नाम के साथ। एंड अगर तुम लोगों को पसंद आए वीडियो, तुम लोगों को अगर ये सच अगर थोड़ा सा चुभी नहीं चुभी चुभी तो वो भी लाइक कर दो, अगर चुभी तो लाइक करो, नहीं चुभी तो लाइक करो, और चैनल को Subscribe करो अगर ऐसे हुई और वीडियो देखना चाहते हो तो।